नमस्कार मेरे नाम है विनाश और आप सभी का हमारी यूटूब चैनल याने की स्पोर्स चॉक पर स्वागत है पाकिस्तान की टीम जो है जुलाई में शोडंका जाएगी जहाँ पे दो मैचों की टेस्सरी जो है उन्हें खेल ली है तो इस दोरे के लिए टीम का भी ऐलान हो चुका और इस समय रावल पिंडी में पूरी की पूरी टीम ठेहरी हुई है और वहाँ पे इंट्रा स्कॉर्ड मुकाबला खेला जारा है इंट्रा स्कॉर्ड का मतलब होता है कि अपने में ही बाढ़ के खेला तो दो टीमें बनी है, एक बाबाराजम की टीम बनी है और एक सर्फराज Ilayven नाम करके तीम बनी है और पहले दिन का खेल भी खत्म हो गया, चार दिनों का ये मुकावला है, चार दीवची है और बावराजम की टीम ने पहले बल्लेवाजी करते हुए 274 रन बना लिये है तीन विकेट के नुकसान पर सर्फराज एहमद लेवन के अगेंस्ट और जैसा कि आप लोग जानते है दा मैन इन फॉर्म यानि की बावराजम जो है एक बार फिर अपनी टीम के लिए सबसे ज़्यादा रन बनाए उन्होंने और नाबाद 111 रन की पारी खेल कर जो है बावराजम लोटे हैं और इसके अलाबा फवाद आलम जो है वो भी बावराजम के ही साथ थे 75 रन बनाकर जो है नाबाद लोटे हैं फवाद आलम और होपस हो कि जब दुसरे दिन के लिए खेलने के लिए उतरेंगे तो क्या पता बावराजम 12 शतक मार दे या फिर फवाद आलम शतक मार दे 25 रन को जो है सलमान अली आगा जो नए खिलारी है उन्होंने विकेट लिया और इस तरहिके से जो है बावराजम की टीम ने सरफराज एहमद 11 के खिलाफ 274 रन बना लिये हैं जरूरी जो बात कहनी है तीन विकेट के नुकसान पर 187 रन की जो पार्टनर्शिप है वो फवाद आ अलम और अबावराजम की बीच में अब तक हुई है वहीं पे सरफराज एहमद 11 की तरफ से शाहिन शाह अफृती यासिर शाह और सलमान अली आगा को एक-एक विकेट मिला है इस ख़वर में बस इतना ही तवाम अपडेट्स के लिए बने रिये कहां तो स्पोर्स जौक के स बने बादे